हलो फ्रेंड्स, वल्कम तो आल, माइन नमीज सरत आप देखे रहें आपी का फेबरेट यूटुब चैनल स्मार्ट सरत टेक फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले आपना ओई फेबरेट सेयर येस ब्यांक के उपर से येस ब्यांक जो की आज मीन्स चार जन्वारी का दिन पे येस ब्यांक जैसे की फ्लाट क्लोजिंग दिया है इट मीन्स क्या है और जैसे की मेरा थमनिल में मैं लिखा है इन पांच दिन के अंदर येस ब्यांक में कभी भी आपको लटरी लग सकता है तो shareholder हो जाए तयार तो तयार होके रहना shareholder जो है उनको लटरी लग सकता है यह पांच दिन में ऐसा क्या होने बाला है जैसे की shareholder की लटरी भी लग सकती है तो इसके लिए क्या है वीडियो में हम लोग full discussion करेंगे और साथे साथ हम लोग Ace Bank क्या आगे चल कर कैसा performance कर सकता है उसका पर भी हम लोग थोड़ा सा चर्चा करने वाले तो चलिए फ्रेंट्स स्टार्ट करते हैं आज का टपिक टपिक स्टार्ट करने से बिल एक चीज़ बोलना चाहूंगा अगर आप लोग मेरे चैनल में new हो फर्स्ट एम मेरे चैनल रीट कर रहे हो तो आप लोग में request करूँगा वीडियो में कुछ information अच्छा लगता है तो फिर like comment share कीजिए और subscribe नहीं कहिए तो जल्दी से जाकर subscribe कर डालिएगा तो फ्रेंट्स और एक चीज़ जैसे कि आप लोग को हमेशा का तरह question है हमारा एक support group है जो की free of cost चला जाता है इसमें आप लोग को per day basis में intraday call equity option and future का call प्रोभाइड के आ जाता है आज की अगर मैंने आपको बात करूँ आज का देखिए आज का खली option call की बात कर रहा हूं अगर आप चाहते हो एसा option call में काम करना है equity में काम करना है तो आप इसमें जाइन कर सकते हो हमारा जो की support group में support group में जाइन करने के लिए आपको क्या करना चाहिए ना आपको एक मेरे link through demand account ओपन करना चाहिए चाहिए आप उपन कर सकते हो alliance blue नहीं तो 0 धा कोई भी link through आप डिमाड आकान उपन कीजिए और मेरे support group में add हो जाए जेकि free lifetime support group आपको कुछ क्यूरी रहेगा तो ये मेरा whatsapp number है इसमें आप लोग पूछ सकते हो मेरे को तो फ्रेंट्स आपको किदर मिलेगा link में ही provide करूँगा फ्रेंट्स आप किदर से भी link collect मौत कीजिए मेरा क्यूंकि कुछ गरबड़ी होता है मेरे को whatsapp में ping कीजिए मैं आपको link provide करी दूँगा तो फ्रेंट्स चलिए हम लोग topic में आ जाते हैं तो ये पांस दिन में क्या होने बाला है जैसे कि आप लोग को मालूम होगा आज है Monday Monday for January Monday से लेकर Saturday तक means 6 जान तक हम लोग इसमें कुछ तो बड़ी खबर आ सकता है जैसा मेरा कहना है तो क्या खबर आ सकता है उसका पर थोड़ा सा हिंट्स देना चाहूंगा चलिए ओस हिंट्स के उपर मैं आपको लेकर चलता हूँ थोड़ा सा मैंने बोलना चाहूंगा फ्रेंड्स जैसे कि आप लोग मालूम होगा MSI India Index का अंदर जैसे एस ब्यांग को जागा दिया गया यह मैं चीज में बिलिप भी नहीं किया था जैसे MSI India Index में इसको एस ब्यांग को जागा मिली जाएगा बट जैसे जागा मिलने का बाद उसके बाद एस ब्यांग 12 रुपे से लेकर 20 रुपे से लेकर 20 रुपे पच्चास पहिशा तक चला गया था और अभी भी उधरी है एसा नहीं जे आपका टार्गेड हो गया मेरा जो फर्स टार्गेड था 20 रुपे से हम लोग उसको आचीब कर लिये थे बट 20 रुपे से बाद वो 18 रुपे का अंदर ही घुमराए फ्रेंड्स नीचे आने को तयारी नहीं एस ब्यांक क्यूं उसका भी रिजन है जैसे कि मैं आप लोग को और एक रिजन देखाना चाहूंगा और एक रिजन जैसे कि मैंने last month means December में आप लोग को मैंने बोला था NP means mutual fund mutual fund के हिसाब से ये month first week means january first week के अंदर एस ब्यांक को large cap में entry मिलने का chance है इसके बज़े से एस ब्यांक वो क्या कर रहा है ना नीचे आने को तयारी नहीं है उधर buyer भीड़ जाते बाइंग करने के लिए तो ये मौका है कौन सा ना एस ब्यांक को उपर लेकर जाना है NP को मतलब mutual fund association को तो ये ही सबसे mutual fund का जो news ये ये week के अंदर आना चाहिए जैसे कि आज 4 तरिक और Saturday का अंदर ये आना चाहिए ही चाहिए तो अगर ये news आई जाता है तो एस ब्यांक में फीर एक बड़ा रप्तार आ जाएगा जो कि उसको खीच कर ले सकता है 25 से लेकर 30 रूपीज तक एस ब्यांक जा सकता है सटम में तो मिन्स सटम मिन्स आप बोल सकता है 1 वीक 2 वीक के अंदर वो जाने का तय है तो फ्रेंट्स ये हो गया एनफीक तरफ से ये जो news है ये कभी भी blast हो सकता है तो इसलिए तयार रहना आपको बहुत बड़ी लटरी लग सकती है जैसे कि मैंने मेरे थमनिल में बताया है तो देख से चलिए आज का दिन का एस ब्यांक का कैसा performance रहा आज एस ब्यांक जैसे कि आप लोको मालूम होगा अठरा रूपया का जो लो प्रिवयस डे का जो था उसका क्लोजिंग अज क्लोजिंग भी उधरी अठरा रूपया का उपर हुआ और आज का जो ओपन हुआ था सांदार ओपनिंग दिया था तो देख लेते आज का दिन का कितना percentage delivery गया है देखे कितना बड़ी परिमाने में इसमें buying हो रहा है, selling हो रहा है और finally इसमें जो 52% आप बोल सकते हो आज का दिन में माल उठा कर लेकर गे shareholder उनका portfolio के अंदर क्यों ना उसका भी reason है जैसे कि मैं आपको बोला ये week के अंदर कुछ ना कुछ MP का दोरा कुछ ना होने बाला है तो yes bank लो तो मारा था 17 रुपया 90 पैसा बट उधर रुकी नहीं पाया फिर आकर 8 रुपया का उपर closing भी दिया, means आपना जो closing जो previous day का और आज का दिन का closing देख सकते हो 18 रुपीज, it means ये उपर की उडान भरने के लिए तयार हो रहा है हो सके call भी निव जा सकता है ने तो ये week में निव जा जियागा इसका आपको इंतेजार करना चाहिए और yes bank को note करके आपका watch list में डालके रखिए अगर आपने अभी तक लिया ही नहीं एसा एस bank में कोई बड़ी बात होई गया नहीं जे आपको आपका जोर guard train छुट गया है और भी भी entry करने का मौका है एसा कुछ इशू नहीं अगर आप entry लेते हो आपका view middle term से लेकर long term का थोड़ा सा रखना चाहिए तो आच्छा पैसा आप एस bank में निकाल सकते हो तो फ्रेंट्स ये था मेरा भी आशा करता हो मेरा भी अप लोग को आच्छा लगा होगा अगर आच्छा लगता है तो like, comment, share कीजिए subscribe नहीं किये मेरा चैनल को जल्दी से subscribe कीजिए और आप अगर मेरा support group में आना चाहते हो तो वार्षब नमबर जो की मैंने दिया गया है और वीडियो का description में भी मेरा वार्षब नमबर है उसमें मेरे को पूछ सकते हो चले फ्रेंट्स आज का ये topic इधरी close करते हैं फिर नए topic के साथ फिर आऊंगा तब तक के लिए जय हिन जय भारत